बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने डीसी मोटर का टॉपिक में पढ़ा था कि डीसी मोटर में आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करते हैं मोटर को, करंट प्रोवाइड करते हैं मोटर को, और उसके ऊपर लॉरेंट्ज़ फोर्स लगती है जिसकी वजह से वो मोटर रोटेट करने लग जाती है। तो अभी तक जो हमने Electromagnetism के चैप्टर में पढ़ा है वो ये है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कैसे किया जा सकता है। अब इसके बाद नेक्स्ट इस चैप्टर में हम देखेंगे कि कैसे मैकेनिकल एनर्जी को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले Electromagnetic Induction को देखना ज़रूरी है। तो Electromagnetic Induction के लिए ये अरेंजमेंट देखिए आपके सामने है। अब देखिए we have a bar magnet है, उसका एक नॉर्थ पोल है और दूसरा साउथ पोल है। और एक बार Magnet की जो magnetic field होती है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ पॉइंट करती है। ये बार Magnet की magnetic field. अब इस बार Magnet को मैंने इस coil से कुछ फासले पर रखा हुआ है और coil के साथ we have a bulb attached to it. Bar magnet की जो magnetic field lines है, number of magnetic field lines that pass through this coil at the moment, अभी इस वक्त यहाँ पर फोर लाइंस हैं जो पास हो रही हैं through this coil of wire. Number of magnetic field lines that pass through any coil of wire, उसको हम कहते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। अब देखिए अगर ये Magnet मैं मूव करके इस coil के करीब लेकर आऊँ तो फिर क्या होगा? जो number of magnetic field lines passing through the coil है वो चेंज हो जाएगा, यानी ज़्यादा लाइंस ऑफ फोर्स पास होंगी। जब इसको मैं करीब लेकर आता हूँ तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा, इंक्रीज होगा, चेंज हो जाएगा। मैग्नेटिक फ्लक्स जब चेंज होगा, इस coil में से गुजरने वाला फ्लक्स चेंज होगा, तो एक बहुत इंटरेस्टिंग फिनोमेना होता है जिसको हम Electromagnetic Induction कहते हैं। तो EMF इंड्यूस हो जाएगी इस coil के अंदर और उस इंड्यूस्ड EMF की वजह से इस coil में से करंट फ्लो करने लग जाएगा। तो देखिए जब मैं इसको करीब लेकर आता हूँ तो बल्ब मोमेंटरीली लाइट अप होता है, लेकिन मैं जब इसकी मूवमेंट रोक देता हूँ तो बल्ब भी ऑफ हो जाता है। अभी magnetic field lines जो coil में से पास हो रही है वो मैक्सिमम पास हो रही है, लेकिन चेंज नहीं हो रहा फ्लक्स। तो जब तक मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता रहेगा through the coil, EMF induce होती रहेगी। अब अगर मैं इसको कॉन्स्टेंटली मूव करता रहूँ तो आप देखेंगे बल्ब जो है वो लाइट अप होता रहेगा। ऑन ऑफ तो हो रहा है, इसकी इंटेंसिटी लाइट की चेंज हो रही है, लेकिन दैट इंडिकेट्स कि फ्लक्स चेंज हो रहा है। So that means if the magnetic flux passing through a coil of wire changes, there is an EMF induced in the coil of wire, and this phenomenon is called electromagnetic induction. अब कुछ फैक्टर्स हैं Electromagnetic Induction की जो इंड्यूस्ड EMF को जो इन्फ्लुएंस करते हैं वो क्या है। देखिए अगर मैं ये Magnet तेज़ी से मूव करूँ तो आप देखेंगे कि बल्ब की ब्राइटनेस ज़्यादा होती है, यानी उसमें से ज़्यादा Current Flow कर रहा है, यानी इसका मतलब EMF इंड्यूस ज़्यादा हो रही है। तो induced EMF depends on the relative motion between the magnet and the coil. तो रिलेटिव मोशन जितना तेज़ होगा, जितना तेज़ी से Magnet मूव करेगा, उतनी ही EMF इंड्यूस ज़्यादा हो जाएगी। और अगर coil में एक के बजाय दो कॉइल्स लगा दूं, जिस coil में नंबर ऑफ टर्न्स कम है उसमें EMF इंड्यूस कम है, जिसके नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा हैं उसमें EMF इंड्यूस ज़्यादा है। इसका मतलब है EMF induce also depends on the number of turns of the coil also. So अगर आप नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज करेंगे तब भी EMF इंड्यूस इंक्रीज होगी। अगर आप area of the coil increase करेंगे, अब ये भी आपको दिखाता हूँ। अब वही अरेंजमेंट देखिए एक ज़रा डिफरेंट तरीके से है कि अब यहाँ एक Magnet है और Magnet के सामने एक coil ऑफ वायर है। जब Magnet मूव होगा तो EMF इंड्यूस होगी, और EMF जो इंड्यूस हो रही है उसकी वजह से जो Current Flow कर रहा है, अगर आप गौर से देखें तो करंट के जो इलेक्ट्रॉन्स coil के अंदर शो हो रहे हैं वो डायरेक्शन अपनी चेंज कर रहे हैं। पहले फ्रॉम टॉप टू बॉटम जाते हैं, फिर बॉटम टू टॉप जाते हैं। अच्छा, और अगर मैं एरिया इंक्रीज करता हूँ इस लूप का, इस coil का एरिया मैं इंक्रीज करता हूँ, देखिए इंक्रीज कर दिया एरिया। अब जो EMF इंड्यूस है, आप बल्ब की ब्राइटनेस से अंदाज़ा लगा सकते हैं वो पहले से ज़्यादा है। इसका मतलब है एरिया पर भी डिपेंड कर रही है EMF induce, number of turns पर भी डिपेंड कर रही है। अगेन मैं नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज कर देता हूँ, नंबर ऑफ लूप्स या टर्न्स, तो तब भी EMF इंड्यूस ज़्यादा हो जाती है। तो EMF induce depends on number of turns in the coil of wire, EMF induced depends on the area of the coil of wire and the relative motion between the magnet and the coil of wire. So EMF induce करने के लिए ये अरेंजमेंट है। अब ये इंड्यूस्ड EMF, इसके बाद आगे दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के, उनमें अप्लाई होती है। एक है एसी जनरेटर और दूसरा है ट्रांसफार्मर। ये दोनों Electromagnetic Induction के प्रिंसिपल पर काम करते हैं। अब सबसे पहले जो एसी जनरेटर है वो कैसे काम करता है, ये आपकी स्क्रीन पे सामने वीडियो आ रही है, इसको देखकर आप डिटेल से देख सकते हैं कि एसी जनरेटर कैसे वर्क करता है। See you in that video इंशाअल्लाह।